दोस्तों, आज की इस वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस वीडियो में हम लोग सिगमंड फ्रॉयड की साइको एनालिटिक क्रिटिसिज्म को डिस्कस करेंगे। इस थ्योरी को डिस्कस करने के लिए मैं लिटरेचर से कुछ बियॉन्ड जाकर आपको कुछ चीज़ें बताने की कोशिश करूंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग साइको एनालिसिस को समझेंगे। इसको समझने से पहले हमें ये जान लेना चाहिए कि ये जो साइको एनालिसिस है ये जनरल साइकोलॉजी का पार्ट नहीं है, बल्कि क्लिनिकल साइकोलॉजी का पार्ट है। और कोई एक थ्योरी नहीं है, बल्कि बहुत सारी थ्योरीज का एक सेट है। क्लिनिकल साइकोलॉजी का पार्ट इसको इसलिए बोला क्योंकि ये एक थेरेपिक टेक्निक है जिनसे पेशेंट्स को ठीक किया जाता है। कैसे? जैसे कुछ लोग होते हैं जिनको सीरियस मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं, जिनका ट्रीटमेंट बड़ा ज़रूरी हो जाता है, और वो काम करता है साइको एनालिसिस। इस फील्ड में सबसे ज़्यादा काम किया था सिगमंड फ्रॉयड ने, और इनके एक सीनियर थे जोसेफ ब्रेयर। इन दोनों ने बहुत काम किया था, लेकिन सिगमंड फ्रॉयड का नाम बहुत ही फेमस है क्योंकि इस आइडिया को सीरियस अटेंशन मिली थी सिगमंड फ्रॉयड की वजह से। फ्रॉयड को जानना था कि कुछ लोग हिस्टीरिया नाम की एक बीमारी होती है दोस्तों, उससे बहुत परेशान थे। तो ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले ये हिस्टीरिया जो बीमारी थी इसको एक अलग नज़र से देखा जाता था, और ट्वेंटियथ सेंचुरी में इस बीमारी को सीरियसली लिया गया कि ये एक सीरियस मेंटल प्रॉब्लम है और पेशेंट्स को हिप्नोटाइज करना बहुत ज़रूरी है उनसे चीज़ें बाहर निकलवाने के लिए। लेकिन दोस्तों, सिगमंड फ्रॉयड ने ये ऑब्जर्व किया कि कुछ पेशेंट्स होते हैं जो बिना हिप्नोसिस के भी फ्रीली बात कर सकते हैं, उनको बस उनकी पुरानी यादों पर जोर देने को बोला जाना चाहिए, और इस टेक्निक को बोलते हैं free association of ideas. Free association में क्या होता है, इसमें पेशेंट्स को एनकरेज किया जाता है कि जो कुछ भी तुम्हारे दिमाग में आए बोलो, बस तुम बोलो, डरो मत। आपको उन आइडियाज़ को जज नहीं करना है, सिंपली एक्सपीरियंस करो और बस बोलो हमारे सामने। आप जैसे ही वो आइडियाज़ आपके दिमाग में आएंगे आप उनको जज करना शुरू कर दोगे और बोलोगे नहीं। कुछ पेशेंट्स ऐसे होते थे जो बोलते नहीं थे, कुछ चीज़ें ऐसी होती थी जिनको वो दबा लेते थे। तो फ्रायड बोलते हैं कि कुछ पेनफुल एक्सपीरियंसेस होते हैं पेशेंट्स के जिनको वो दबा देते हैं, यानी जितना हो सके याद ना आने देने की कोशिश की जाती है। And in most of the cases Sigmund Freud बोलते हैं ये एक्सपीरियंसेस सेक्सुअल एक्सपीरियंसेस होते हैं, सेक्स से रिलेटेड एक्सपीरियंसेस। कुछ ऐसी दबाई हुई यादें या ऐसी दबाई हुई एनर्जी जिसे बोला जाता है लिबिडो।
दोस्तों, इस टर्म को नोट कर लेना, लिबिडो। इसका मतलब है दबाई हुई सेक्सुअल अर्जेस, एनर्जी। और फिर इस दबाई हुई एनर्जी के सिम्टम्स आपको बाद की ज़िंदगी में देखने को मिलते हैं। फियर के रूप में, गिल्ट के रूप में शेम फील होती है। और इस फ्री एसोसिएशन वाली टेक्निक के थ्रू उन्हीं चीज़ों को बाहर निकालने की कोशिश की जाती है। ये बड़ी काम की टेक्निक साबित हुई आगे चलकर। अब आप ये ज़रूर जानना चाहोगे कि इस चीज़ के लिए फ्री एसोसिएशन की ज़रूरत क्या है, जब हम ये चीज़ें पेशेंट को हिप्नोटाइज करके भी निकलवा सकते हैं। पहले तो सिगमंड फ्रायड खुद भी कंप्लीटली इस हिप्नोटाइज वाले मेथड पर टिके हुए थे, लेकिन बाद में फील किया कि हम हिप्नोटाइज करके क्या करते हैं, अपने पेशेंट्स के अनकॉन्शियस ब्रेन से चीज़ों को बाहर निकलवाने की कोशिश करते हैं। इसमें क्या होता है, कॉन्शियस ब्रेन शामिल नहीं होता। तो अनकॉन्शियस ब्रेन के अंदर, जैसे कॉन्शियस ब्रेन का शामिल होना बहुत ज़रूरी है। अनकॉन्शियस ब्रेन के अंदर क्या होता है, काफ़ी सारे थॉट्स में क्लैश होता है। जब कॉन्शियस ब्रेन एक्टिव नहीं होता तो थॉट्स में क्लैश होने लगता है, तो वो चीज़ हमें नहीं मिल पाती जिसकी हमें तलाश है। अब मैं थोड़ा सा आपको छुपी हुई या दबी हुई मेमोरी के बारे में बताता हूँ कि ये किन मेमोरीज की तलाश कर रहे हैं। ये बोलते हैं कि ज़्यादातर फीमेल्स के साथ ऐसा होता है कि कम उम्र में उनके जान पहचान वाले ने या फिर किसी रिश्तेदार ने उन्हें सेक्सुअली शेड्यूस किया होता है कम उम्र में, जिसके बारे में वो आगे कभी बात नहीं करना चाहती आगे, जिसको फ्रायड बोलते हैं स्क्रीन मेमोरी। तो ऐसी बहुत सारी मेमोरीज होती है जिनको हम भूलना चाहते हैं या फिर वो सामने नहीं लाना चाहते, तो वो चीज़ बाहर निकलवाने के लिए हिप्नोटाइज करने की ज़रूरत नहीं है इनके हिसाब से। ये कहते हैं कि उसको बाहर निकालने के लिए कॉन्शियस ब्रेन का, कॉन्शियस स्टेट का शामिल होना बहुत ज़रूरी है। और ऐसा क्यों? जब अनकॉन्शियस स्टेट में प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तब उन्हें बाहर निकालना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन बाहर बैठा है कॉन्शियस स्टेट, मतलब कॉन्शियस माइंड, वो बाहर नहीं निकलने देगा चीज़ों को। अनकॉन्शियस स्टेट में प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही है। बाहर कॉन्शियस स्टेट बैठा हुआ है, वो चाहेगा ही नहीं, वो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव है, वो चाहेगा ही नहीं ये चीज़ें बाहर आए। तो ऐसे में अब प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है तो हेल्थ प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। अब साइको एनालिसिस का क्या काम है? एक थेरेपिस्ट होगा, वो आपको बताएगा कि देखो, वो आपको समझाएगा, अवेयर करवाएगा कि आपके दिमाग में ये सब प्रॉब्लम्स है जो बाहर नहीं आ पा रही है और कॉन्शियस ब्रेन उन चीज़ों को बाहर निकलने नहीं दे रहा। तो समझदारी दिखाओ, मुझे बताओ, ये बात इस कमरे से बाहर नहीं जाएगी। आपने देखा होगा एक काउच पर लेटा देता है आपका साइकेट्रिस्ट, आपको आपसे बातचीत करता है, अपने बारे में कुछ नहीं बताता, अपनी पर्सनल बातों के बारे में कुछ नहीं बताता, बस आपसे वो बात करता है, आपके बारे में बा-, बातें बाहर निकलवाने की कोशिश करता है।
आपको यकीन दिलवाता है कि आप उस पर ट्रस्ट कर सकते हो। तो ये एक टाइप का क्लिनिकल ट्रीटमेंट था। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा है, जिससे पेशेंट्स को ठीक किया जा सके। जैसे आपने एक फिल्म देखी होगी डियर जिंदगी, उसमें शाहरुख खान आलिया भट्ट से सिर्फ बातें करता है, बातें करते रहते हैं पूरी फिल्म के अंदर। कोई नॉर्मल आदमी होगा तो बोर हो जाएगा, लेकिन आप उसको इस नज़रिए से देखो कि वो उसका ट्रीटमेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड एक और थॉट निकल कर आता है, ड्रीम्स का थॉट। कुछ रिप्रेसिव थॉट्स होते हैं, कुछ थॉट्स होते हैं जो जिनको रिप्रेस किया जाता है, दबाया जाता है, लेकिन उन्हें इरेज नहीं किया जा सकता। आपको कुछ चीज़ें होंगी जो बहुत पुरानी याद होंगी, उनको आपने दबा दिया अपने दिमाग के अंदर, लेकिन आप इरेज नहीं कर पाए क्योंकि वो इरेज नहीं होती है। और क्योंकि ये इरेज नहीं होती तो कभी भी दोबारा वो अपेयर हो सकती है। वो कैसे अपेयर होती है? सोते हुए सपनों में। एग्जाम्पल के थ्रू समझो, कितनी बार ऐसा हुआ है कि आप किसी को डेस्परेटली किस करना चाहते हो, लेकिन रियल में आप कर नहीं पाए और सपने में जाकर आपने उसे किस किया। तो ये होती है आपकी रिप्रेस्ड विशेस। इन सपनों का भी बड़ा गहरा मतलब होता है, कहा जाता है ना, जिन रिप्रेस थॉट्स को आप रियलिटी में बाहर नहीं निकाल सकते उनको आप कभी-कभी सपनों में पूरा करते हो। और बातों ही बातों में इन थॉट्स को बाहर निकालने का एक तरीका है फ्री एसोसिएशन। अब हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है जानना। साइकोएनालिटिक थ्योरी ऐसा कहती है कि हमारे जो चाइल्डहुड के एक्सपीरियंसेस जो होते हैं, बचपन में किए हुए जो भी एक्सपीरियंसेस होते हैं, और अनकॉन्शियस डिज़ायर्स हमारे बिहेवियर को कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करते हैं। तो मैंने इतना सब कुछ बताया अनकॉन्शियस के बारे में, लेकिन अभी तक ये नहीं बताया कि ये अनकॉन्शियस होता क्या है। अनकॉन्शियस बनता किन चीज़ों से है? हमारी मेमोरी से, हमारे बिलीफ से, अर्ज से, इन सब चीज़ों से मिलकर बनता है हमारा अनकॉन्शियस, और उससे बनती है हमारी पर्सनालिटी। और इन सब चीज़ों के बारे में हम हमेशा अवेयर नहीं होते हैं। एक आइसबर्ग का एग्जाम्पल लेकर आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। सब इसी तरीके से समझाते हैं, मैं भी इसी तरीके से समझाऊंगा। तो जो ऊपर वाला पार्ट होता है ये होता है आपका conscious brain. So this is everything we are aware of. ये एक ऐसा पार्ट होता है जिसके अंदर जो चीज़ें चलती है हमें सब चीज़ों के बारे में पता होता है, लेकिन इसके नीचे जो अनकॉन्शियस ब्रेन होता है, क्योंकि ये साइज़ में बहुत बड़ा है तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती है जो छुपी हुई है। सरफेस पे तो हमें कुछ और दिखता है और अंदर कुछ और। So the id is located down here in this compartment. इस बड़े वाले कंपार्टमेंट के अंदर इड है। ये जो हिस्सा है ये डेवलप होता है राइट आफ्टर द बर्थ, पैदा होने के साथ ही डेवलप होता है। और ये पार्ट डिमांड करता है इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन, इसको जो भी चाहिए तुरंत चाहिए। और इसी ब्रेन का दूसरा पार्ट होता है ego, right here in this compartment, इस वाले कंपार्टमेंट में, जो बैलेंस बनाकर रखता है सुपर ईगो और ईगो के बीच में। ये थर्ड वाले कंपार्टमेंट में सुपर ईगो, ये सुपर ईगो डेवलप होता है around the age of four, चार साल की एज की बात से। अब इन तीनों कंपार्टमेंट्स में कॉन्फ्लिक्ट चलती है।
कॉन्फ्लिक्ट का मतलब ये है कि इड तो चाहता है इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, जबकि सुपर ईगो उसको रोकता रहता है और ईगो दोनों में बैलेंस बनाता है। तो इस तरह से ये साइको एनालिटिक थ्योरी काम करती है। उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी वीडियो से आपको कोई ना कोई हेल्प ज़रूर मिलेगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो ख़त्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये थ्योरी समझ में आई होगी। मैंने कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा बताई है। उम्मीद करता हूँ और फ्यूचर में हो सका तो और डिटेल से इसको समझाने की कोशिश करूँगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।